हेलो गाइस, welcome है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं YouTuber Sadhana Soni, happy with simple life. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। सो अभी मैं आई हूँ किचन में ब्रेकफास्ट बनाने और आज थोड़ा लेट हो गया है, तो अभी बताती हूँ मैं क्यों लेट हुआ है। सो ये है गर्म पानी, चाय मैंने साथ में चढ़ा दी है और ये देखो मैं आप लोग को दिखा रही हूँ गर्म पानी। तो <laughs> कोशिश कर रही हूँ किसी तरह दिख जाए दिख जाए, लेकिन ये भी डर है कि कहीं पानी ना गिर जाए, तो दूर भी करके दिखाया नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं भी बहुत ज़िद्दी हूँ, आप लोग को दिखा के रहूँगी। तो ये देखो, सो अब फाइनली आपने देख लिया है ना। तो ये गर्म पानी है जो अभी मैं पी रही हूँ, ठीक है। चाय भी चढ़ा दी है। सो अभी क्या है ना कि मुझे बनाना है ब्रेकफास्ट, ठीक है, लेकिन आज हो गई है थोड़ी लेट, तो मैं सोच रही हूँ क्यों ना कुछ ऐसा बनाए जो फटाफट से बन जाए, ठीक है, ना गैस जलानी पड़े ना कुछ। तो क्या बनाऊँ ऐसा फटाफट समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा अभी मैं आप लोग को ये क्लियर कर दूँ कि अभी बच्चों की विंटर वेकेशन लगे हुए थे ना, तब का व्लॉग है ये, ठीक है। अभी तो फ़िलहाल बच्चे स्कूल जा रहे हैं मंडे से कंटिन्यू, लेकिन ये विंटर वेकेशन जब बच्चों के थे तब का व्लॉग है, वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं यही कह रही थी ठंड बहुत ज़्यादा है, सो लेकिन फिर कहना कि हमारा घर पैक है पूरा, तो इतनी ठंड नहीं लगती अंदर। ये गर्म सूट पहन लो बस इतना ही बहुत है। बाकी शॉल ओढ़ के, स्वेटर पहन के, कैप पहन के, वूलन कैप, वो सब पहन के मैं काम भी नहीं कर पाती हूँ। और मुझे थोड़ा सा मतलब मैं अनकंफर्टेबल फील करती हूँ ये स्वेटर शॉल पहन के काम करना और ये वूलन कैप वगैरह लगा के, तो इसलिए मैं नहीं नहीं लगाती हूँ, ठीक है। <laughs> कैप होके पूरा पैक हो जाओ, कुछ अजीब सा ही लगता है। तो यहाँ पे ना, हाँ, लेकिन जिनका घर मतलब ऐसा होता है, खुला होता है, किचन मतलब आंगन में होता है, सो उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है भाई, ठंड है।
अपने आप को सेफ रह के कोई भी काम करते हैं ना तो बहुत बहुत बेस्ट है। सो यहाँ पे मैं आई थी बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट बनाने के लिए, ठीक है। तो मैं सोच रही थी क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, फिर मैंने कहा चलो फटाफट से ये बटर है है ना, और ये मेरे पास पाव है, ठीक है, पाव है, और यहाँ मेरे पास कुछ ये है पिज़्ज़ा पास्ता सॉस वगैरह और मेयोनीज़ वगैरह। तो ये देखिए ये सारी चीज़ें हैं। साइड में मेरे पास ये केचप है और यहाँ पे ये सब है, ठीक है। तो इनका मैं कुछ तो करके बहुत बढ़िया सा ब्रेकफास्ट बच्चों को बना के खिलाती हूँ, ठीक है। और फिर मिलती हूँ आपसे, ठीक है। चलो मिलती हूँ थोड़ी देर से।
मिलते हैं, ठीक है। हे गाइस, ब्रेकफास्ट रेडी हो गया। चलिए आप लोग को दिखाती हूँ बैक कैमरे से, ठीक है। और इसका नाम मत पूछना कि मैंने ये क्या बनाया है, क्यों? क्योंकि ये मैंने अपने मनोज्ञान से बनाया है। मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं इतनी जल्दी जल्दी फटाफट क्या बनाऊँ। तो पाव रखा था, रेड चिली सॉस था और स्वीट सॉस था और मेरे पास म्यूनीज थी, पिज़्ज़ा पास्ता सॉस था, तो वो सब मिला जुला के मैंने ये बनाया है। तो बताना कैसा लग रहा है, ठीक है। चलो दिखाती हूँ। गाइस ये देखिए जो मैंने बनाया है, इसको मैंने क्या ना बटर में अच्छे से सबको सेक लिया था, ठीक है, दोनों तरफ, इस साइड भी और उस साइड भी, दोनों तरफ अच्छे से सेक लिया है। ये दो कप चाय है मेरे और पतिदेव जी की। सो ये मैंने अपने लिए लिया है, ठीक है, ये मेरा अपना अलग ही है, ठीक है। बाकी यहाँ पर ये जो है ये है बच्चों का, पतिदेव जी का और प्लस पतिदेव जी की चाय। तो चलो ले चलते हैं और उसके बाद फिर आप लोग से मिलते हैं, ठीक है, ब्रेकफास्ट करने के बाद। कितना यमी लग रहा है ना, वाओ यमी, बहुत यमी लग रहा है। और मुझे और मुझे पता है एग्जैक्टली इसका टेस्ट भी बहुत टेस्टी होगा, क्योंकि मेयोनीज़ है, बाकी आप लोगों को बता ही दिया है, सॉस वगैरह है सारे, तो ये बहुत टेस्टी है।
Yes, guys.
चलो कर लेते हैं, उसके बाद मिलते हैं।
ओके गाइस, तो अभी मैं आपसे बहुत देर के बाद मिल रही हूँ। मॉर्निंग में मिली थी और अभी आप ये मानो कि नाइट हो गई है, ठीक है। तो काफ़ी देर हो गया है। तो ये कुछ सामान लेकर आए थे पतिदेव जी, आप लोगों को पता ही है मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ हर एक चीज़। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, ये है पोटैटो वेफर्स जो हम लोग बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो ये इसको रखते हैं अभी साइड में। और बाकी इसमें है सब्जियाँ, तो देखते देखते हैं क्या सब्जियाँ आई हैं। सो जो यहाँ पे ये है एप्पल, तो ये तो समझ में आपको आ ही रहा होगा, दूर से ही दिख रहा है एप्पल है। और एक हाथ में मेरे फ़ोन है, तो मैं कैसे ही अभी ये पूरी की पूरी इसकी गांठ खोलूँ। ये चीकू है, ठीक है। तो मैं सोच रही हूँ कि चलो ये तो मैं आपको दिखाई दूँ, ठीक है, क्योंकि ये मुझे थोड़ी सी इसकी जो नॉट है ना वो थोड़ी ढीली ढीली लग रही, तो ये देखो, ये देखो, ये खुल गई ईज़िली। सो ये है चीकू, ठीक है। मौसमी फ्रूट्स हैं, मतलब सीज़न के फ्रूट है जो खाना चाहिए। और हमारे पति देव जी को तो क्या है ना, ये उनको बहुत अच्छा लगता है जो सीज़न के फ्रूट हो तो उनको ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि फिर वो सीज़न चला जाएगा तो मिलेंगे नहीं। और यहाँ पे ये है टमाटो, I mean टमाटर, ठीक है, टमाटर। अच्छा, मुझे किसी ने कमेंट करके कहा था कि आप प्लीज़ सब्जियों के नाम ना मतलब हिंदी में बोला करो, जैसे आप टमाटो बोल रहे हो, ऑनियन बोल रहे हो, तो ये मत बोलो, जैसे टमाटर प्याज ऐसे बोलो। <laughs> बड़ा अजीब सा कमेंट था, लेकिन खैर कोई नहीं, आपने बहुत अच्छा बताया। तो ये है प्याज, ठीक है, और इसकी ना इसमें गांठ नहीं लगी थी तो इसकी वजह से ये पूरा खुल के इधर उधर हो रहा है, फैल रहा है। सो हरी सब्जियां इसमें नहीं है क्योंकि अभी हरी सब्जियां दो दिन पहले ही लेकर आए थे।
तो इसीलिए बस ये गोभी मैंने एक्स्ट्रा मंगाई थी, आप लोगों को पता ही है सर्दियों में गोभी का क्या बनता है है ना। तो ये मैंने गोभियाँ मंगाई थी और आपको जब मैं इसकी रेसिपी बनाऊंगी तभी आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। तो ये है पटैटो, सॉरी आलू। <laughs> तो मुझे वो कमेंट याद आ गया। तो ये आलू है, ठीक है, नए आलू हैं। तो भैया नए आलू मुझे बहुत टेस्टी लगते हैं, तो मुझे मैंने इनसे यही मंगवाया है। और मैं भी आपको दिखाती हूँ, साथ में लेके आए ये पेस्ट्री, तो ये देखो, ठीक है। और ये भी मैं आप लोग को दिखा दूँ, तो इसको भी, भी साइड में रखते हैं। और साथ में यहाँ पे ये बच्चों के लिए कुछ चॉकलेट्स है, ये डार्क फैंटेसी है, ठीक है, ये भी लेकर आए हैं। और ब्रेड लेकर आए हैं, और ये ब्राउन ब्रेड है, ठीक है। और ये देखो ये चॉकलेट, चॉकलेट है कि क्या है, लॉलीपॉप है I think, ठीक है। तो ये देखो, सो ये सारी चीज़ें हैं। तो अभी बिग बॉस स्टार्ट होने वाला है थोड़ी देर बाद, तो वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो बस आज के व्लॉग में बस इतना ही है। और ये एक जैम है, मतलब छोटी सी, उसको क्या बोलेंगे, बॉटल तो नहीं है ये, डिब्बी में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, अगर कोई चीज़ रह गई हो तो आप प्लीज़ देख लीजिए। <laughs> तो आपको आज का ये छोटा सा व्लॉग कैसा लगा, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक छापना, और कैसा लगा कमेंट करके बताना। और अगर बहुत ज़्यादा पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि वही नोटिफिकेशन की बेल होती है। नेक्स्ट टाइम कोई भी व्लॉग पोस्ट करूँगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आएगी। तो ये सारा सामान लेकर आए, मैं आपको एक बार पहले पूरा दिखा रही थी, ठीक है। और अभी इसको एंजॉय करते हैं। ये दिखाती हूँ मैं आपको पेस्ट्री कैसी है, क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखो मेरे हाथ में ही चिपक रहा था सर, ये देखो, ठीक है, चार पीस हैं, हम लोग चार लोग हैं। तो चलो इन्हें मैं ले चलती हूँ प्लेट में और बिग बॉस देखते देखते इसे एंजॉय करेंगे, ठीक है। बहुत अच्छा लगता है मुझे जब बिग बॉस आता है ना, तो मैं भी साथ साथ कुछ ना कुछ खाते पीते उसे देखती हूँ, कभी नमकीन लेके बैठती हूँ, कभी चिप्स लेके बैठती हूँ, तो ये सब चलता रहता है, ठीक है। सो खाना पाना, खाना पाना बोल रही हूँ सॉरी, खाना वगैरह तो हमने खा लिया है। तो यहाँ पे अब इसे एंजॉय करते हैं और शेयर करना आज के व्लॉग को, ठीक है। और जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, जो बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं उनकी बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। और बताना कमेंट करके कैसा लगा आपको आज का व्लॉग। मिलती हूँ मैं आपसे अपने अच्छे से प्यारे से नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all guys, bye bye.